इस प्रोजेक्ट को दोस्तों पूरा बनाने की कॉस्ट एक हज़ार करोड़ के आसपास सरकार को बैठ रही है। दोस्तों ये वीडियो हमारा इंफ्रा स्पेशल सीरीज़ का दूसरा पार्ट होने वाला है और दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Delhi Mumbai Expressway, जो कि दोस्तों बन के तैयार होगा तो तब इंडिया का सबसे लंबा और सबसे महंगा expressway होने वाला है। दोस्तों इस expressway में एट लेन्स हमें देखने को मिल जाएंगी, जो कि बारह लेन्स तक एक्सपेंडेबल होने वाली हैं। और दोस्तों इस expressway के बन जाने से दोस्तों Delhi से लेके mumbai तक का जो अभी हमें टाइम लगता है चौबीस घंटे का, वो बारह घंटे का हो जाएगा। दोस्तों इस expressway के बारे में इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। दोस्तों इस expressway की टोटल लेंथ तेरह सौ पचास किलोमीटर की होने वाली है और ये चार स्टेट्स Delhi, Haryana, Rajasthan, मध्य प्रदेश, gujarat और महाराष्ट्र, इन सबसे होके गुजरेगा, जिसमें से Delhi यूनियन टेरिटरी हो जाती है और हम बाकी हमारी चार स्टेट्स होने वाली हैं। दोस्तों इस वीडियो को मैंने चार सेक्शंस में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें सबसे पहले हम लोग टाइमलाइन की बात करेंगे इस प्रोजेक्ट की, दूसरा सेक्शन हम लोग कवर करेंगे रूट्स का, और तीसरे सेक्शन में मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस बताऊंगा, और चौथा सेक्शन होने वाला है इसका इम्पैक्ट हमारे इंडिया की economy पर। चलिए दोस्तों इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों इस expressway के अंदर विरार से Vadodara जाने वाले expressway को मर्ज कर दिया गया है, तो इसीलिए इसके कंस्ट्रक्शन की शुरुआत मैंने दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह से मानी है, लेकिन इसका जो ऑफिशियल भूमि पूजन किया गया था वो मार्च दो हज़ार उन्नीस में किया गया था Nitin Gadkari जी के द्वारा। दोस्तों फेब दो हज़ार बीस में हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बात बोली थी कि ये expressway दो हज़ार तेईस तक बन के तैयार हो जाएगा। दोस्तों अगस्त दो हज़ार इक्कीस में इस expressway में एक नई रोड को ऐड किया गया है जो नोएडा के एयरपोर्ट को कनेक्ट करेगी Haryana से। और दोस्तों इस रोड के टेंडर भी जुलाई दो हज़ार बाईस में अवार्ड कर दिए गए हैं आपको इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड को। दोस्तों इस expressway के रूट को चार सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। दोस्तों जो सेक्शन वन होने वाला है वो Delhi में डी एन डी फ्लाईओवर से शुरू होगा, जो कि नौ किलोमीटर का होने वाला है। उसके बाद दोस्तों Haryana के अंदर वो एंटर कर जाएगा और दोस्तों Haryana के अंदर सेक्शन वन पचास किलोमीटर कवर करेगा। दोस्तों जो सेक्शन वन है इस पूरे expressway का वो सबसे छोटा सेक्शन होने वाला है। दोस्तों उसके बाद सेक्शन टू शुरू हो जाएगा जो कि सोहना के एम पी से Vadodara कवर करेगा। और दोस्तों जो सेक्शन टू है इस expressway का वो सबसे लंबा सेक्शन होने वाला है। दोस्तों ये सोहना गुड़गांव रोड से शुरू होके एस एच ट्वेंटी टू तक जाएगा। उसके बाद दोस्तों ये expressway Rajasthan में एंटर करेगा, जहां पे ये 373 किलोमीटर्स कवर करने के बाद मध्य प्रदेश में दो सौ चवालीस किलोमीटर कवर करके gujarat में एंटर करेगा और वहां पे डेढ़ सौ किलोमीटर कवर करेगा।
तो दोस्तों, इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि सेक्शन टू इस expressway का सबसे लंबा सेक्शन होने वाला है। दोस्तों, gujarat में ये Vadodara तक पहुँच जाएगा और दोस्तों फिर सेक्शन थ्री में Vadodara से विरार का सेक्शन शुरू हो जाएगा। दोस्तों, Vadodara से शुरू होके ये जो expressway का सेक्शन थ्री होने वाला है वो महाराष्ट्र gujarat बॉर्डर तक जाएगा और उसके बाद दोस्तों वहाँ से सेक्शन फोर शुरू हो जाएगा, जो कि दोस्तों विरार से शुरू होकर के जवाहरलाल नेहरू नेशनल पोर्ट तक जाएगा। दोस्तों, अगर आपको इस expressway के रूट की पूरी जानकारी चाहिए होगी तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जा करके पूरे रूट को आराम से स्टडी कर सकते हैं। दोस्तों, इसी के साथ हमारा रूट वाला सेक्शन ख़त्म होता है और अब हम चलते हैं हमारे अगले सेक्शन की तरफ, जो कि होने वाला है स्पेसिफिकेशंस का। दोस्तों, इस expressway में हमें बहुत सारी वे साइड amenities देखने को मिल जाएंगी, जो कि दोस्तों 93 जोन्स में डिवाइड करी गई हैं, जहां पे हमें एटीएम, होटल्स, शॉप्स बहुत कुछ देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये इंडिया का पहला ऐसा expressway होने वाला है जहां पे आपको हेलीपैड्स के साथ साथ फुली फंक्शनल ट्रॉमा सेंटर्स देखने को मिलेंगे हर 100 किलोमीटर पे, ताकि अगर एक्सीडेंट में कोई भी बंदा इंजर्ड हो जाए तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा आसानी से मेडिकल ट्रीटमेंट दिया जा सके। दोस्तों, साथ ही साथ इस expressway में इलेक्ट्रिक हाईवे भी बनाया जाएगा, जिसके बारे में Nitin Gadkari जी ने मार्च 2021 में जानकारी दी थी। दोस्तों, ये जो इलेक्ट्रिक हाईवे होगा ये पूरा Delhi to Mumbai entire expressway को कवर करेगा, जहां पे दोस्तों इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चलेंगे, ना कि डीजल और पेट्रोल व्हीकल्स। और दोस्तों इस इलेक्ट्रिक हाईवे के लिए चार लेन्स को अलॉट किया गया है और इसका कंस्ट्रक्शन भी शुरू किया जा चुका है। दोस्तों, अगला फीचर यहाँ पे होने वाला है वाइल्ड लाइफ क्रॉसिंग। दोस्तों, यहाँ पे टोटल ढाई किलोमीटर का ऐसा एरिया हमें मिलेगा जहाँ पे दोस्तों five natural looking wild life crossings हमें देखने को मिल जाएंगी, जो कि दोस्तों टाइगर रिजर्व्स के बीच में से होके गुजरेंगी। दोस्तों, यहाँ पे छः फुट की वॉल भी बनाई जा रही है ताकि एनिमल्स या फिर कोई भी व्यक्ति गलती से भी हाईवे के ऊपर ना आ जाए, क्योंकि वहाँ पे आप जानते हैं 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से व्हीकल्स चलाए जाने हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये जो expressway होने वाला है ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली तरीके से काम करेगा। यहाँ पे दोस्तों हमें 20 लाख पेड़ लगे देखने को मिल जाएंगे, जिनको दोस्तों ड्रिप इरिगेशन की मदद से पानी दिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों हर 500 मीटर के डिस्टेंस पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम भी लगाया जाएगा। इतना ही नहीं दोस्तों, और रिन्यूएबल एनर्जी को सपोर्ट देने के लिए यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई स्टेट पावर ग्रिड से तो करी जाएगी, साथ ही साथ सोलर प्लांट्स का भी यूज़ किया जाएगा। ऐसा दोस्तों अभी प्रपोज्ड है कि इस expressway के पास जो एरिया होगा वहाँ पे सोलर एनर्जी के फार्म्स लगाए जाएंगे और उन्हीं से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करके इस expressway को लाइट दी जाएगी।
दोस्तों, इस expressway के अच्छे और बुरे हमें दोनों तरीके के इम्पैक्ट देखने को मिल सकते हैं, या फिर मैं कहूँ कि मिल रहे हैं। दोस्तों, अगर अच्छे इम्पैक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे अगर इलेक्ट्रिक हाईवे वाला प्लान सक्सेसफुल हो जाता है तो जो लॉजिस्टिक्स कॉस्ट है दोस्तों वो सत्तर प्रतिशत से नीचे आ जाएगी, जिसका दोस्तों सीधा सीधा मतलब यही है कि हम लोगों को जो सामान मिलता है कहीं ना कहीं वो सस्ता हो जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ गवर्नमेंट का ऐसा मानना है कि एक हज़ार करोड़ से पंद्रह सौ करोड़ तक का इस expressway की मदद से मंथली रेवेन्यू कलेक्शन गवर्नमेंट कर सकती है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो amenities के जोन्स बनाए जा रहे हैं वहाँ पे लोगों को एम्प्लॉयमेंट की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल जाएंगी, क्योंकि वहाँ पे हो, होटल्स और पेट्रोल पंप्स और दोस्तों रिटेल शॉप्स, काफ़ी सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। दोस्तों ये तो सारे पॉजिटिव इम्पैक्ट्स के ऊपर हम लोगों ने नज़रें डाल ली। अब दोस्तों इसके थोड़े से निगेटिव इम्पैक्ट्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इकोलॉजिकल कंसर्न्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। दोस्तों लोगों का कहना है कि यहाँ पे जिस तरीके से आप लोगों, लोगों को नहीं एक्चुअली रिसर्चर्स का कहना है कि यहाँ पे जिस तरीके से हम लोगों ने कंस्ट्रक्शन किया है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ और टाइगर पार्क्स के बीच में, उससे जो जानवर हैं बेसिकली जो एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं उन्हें खतरा हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों जो फार्मर्स हैं उनको यहाँ पे ऐसी रिपोर्ट्स भी हैं कि कॉम्पनसेशन काफ़ी कम दिया गया है, जो कि दोस्तों तीन लाख पर बीघा के आसपास है अलवर जैसी जगह में। साथ ही साथ दोस्तों जो एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ दी जा रही हैं वो लोकल लोगों को बिल्कुल नहीं मिल रही हैं। दोस्तों जो भी एम्प्लॉयमेंट के लिए लोग यहाँ पे आ रहे हैं वो बाहर से आ रहे हैं, जो भी लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं दोस्तों वो कंपनीज बाहर से लेके आ रही हैं, लोकल लोगों को यहाँ पे कोई भी एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। बाकी दोस्तों अगर आप में से कोई इसके डिटेल्ड इकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स को समझना चाहता हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके पूरे आर्टिकल्स को रीड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। और दोस्तों आप किस टॉपिक के ऊपर हमारी अगली वीडियो देखना चाहते हैं infra specials की, उसे हमें ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ऐसी वीडियोस को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, बहुत सारी रिसर्च करनी पड़ती है, तो प्लीज़ दोस्तों अपने रिव्यूज़ हमें कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको ये सीरीज़ और ये वीडियो कैसी लग रही है।